प्यारे बचो नमस्कार कैसे हैं आप मित करते हैं आप बेटर होंगे आपके प्रहाई लिखाई बेहतर ढंक्षे पूरे जो जुन्चा चर रहा होगा आज हम बात करने वाले हैं वो पर चलित कॉमन कोशन को जो आपके जाम में बार बार आता है वह होता है मूर्गी और भेर क का जानवर है कूल सीरों के संख्या कितना है बहिया 180 है तथा कूल टांग गिनते हैं तो 420 है तो फार में गायों के संख्या क्या है या पूछ सकता है मुर्गी और बताओ अगर गाय की बात होते है तो सब को पता है कि गाय का 4 टांग होता है एक गाय का 4 टांग मुर्गी का भी पता होगा आपको एक मुर्गी का के टांग होता है तो दो टांग, अब यहाँ पर कहता है के कुल सीरों के संख्या 180 है, हमें पता है कोई भी जानवर हो उसकी एक सीर होती है, अगर टोटल 180 सीर है इसका मतलब है कि गाय अमुर्गी मिला कर कुल जानवर, कुल जानवर जो या थोड में है वो कितना है भाया तो 180 है अध्न दोनों उत्रम का कुल जानवार का टोटाल टांग कितना है 420 है हमसे पुछा है गाय का कोई बात नहीं निकाल लेते हैं भाया यहाँ पे अगर गाय का निकालना हो तो कुछ नहीं करना टोटल टांग गाय और मुर्गी मिला कर कितना है तो 420 है तो 420 में से गाय का निकाल रहे हो तो टोटल टांग में से मुर्गी का घटा दो बस और क्या तब एक मुरी का दो टंग होता है तोटल 180 मुरी की मान के चलना है तोटल टंग कितना होगा तो एक 180 गुना 2 कितना हो जाएगा 360 और इसका क्या करना है भागा में ये दोनों का अंतर जितना टंग का अंतर होगा न दोनों जानवर में उससे क्या करेंगे यहां पर अंतर लेते हैं, रुख जाईएगा, पूरी तरह से आपको हम समझाएंगे, कहीं को दिक्कत नहीं होगा अगर हमसे मूर्गी का पुशा होता तो मैं क्या करता, तो टोटल टांग मूर्गी और गाय मिलाकर कितना था 420 था, तो 420 में से अब की बार गाय वाला को घटा देते गाय वाला, एक गाय का 4 टांग और टोटा जानवर कितना, 180 180 गुना 4, कितना हो जाता भईया 720, आइसकों में ये दोनों के अंतर से भाग दे देते, तो आजाता 300 बटा 2, 300 बटा 2 का मतलब कितना होता भईया, 1.500 तो अगर हमसे मुर्गी का पूशा होता, तो हम कहते उसकी संख्या 1.500 है, ध्यान देना 420 में से 720 घटाएंगे तो माइनस में आएगा, लेकिन ये हम अंतर लेते हैं, यानि ये दोनों के भी जो डिफर है, उसको लेते हैं आगे बढ़िएगा, बास्तम ये रूल आफ इलिगेसन से बनता है, ये नियम जो निकला है, अगर आप एक समान के बनाओगे, तब भी ये नियम अराम से निकल जाएगा अगर ये कोई ट्रिक नहीं है, बेसिक है ये ध्यान रहे, इसको समझने के लिए एक कोश्चन से, और हम पहले समझने का हम यहाँ पर परियास करते हैं, ये कोश्चन कहता है कि एक फर्म हाउस में केवल मूर्गी और भेर है, सब को पता है, मूर्गी की बात आती है तो एक मूर्गा का दो टांग, भेर की बात आती है तब परतेक भेर का चाटंग होता है कहता है सीरो के कूल संख्या 38 है यानि यह हमें बता रहा है कि यह फार्म हाउस में कूल जानवर की संख्या 38 है तथा कूल पैर की संख्या कितना है भाईया सव है हमें भेर का निकालना है कोई बात नहीं निकाल लेते हैं भेर क कैसे निकलेगा तो cool पेर कितना है भेर और मुर्गी मिलाकर तो कहेंगे 100 है total पेर के संख्या कितना है 100 है 100 में से किसको घटाना होगा तो कहेंगे भेर के निकाल रहा है तो मुर्गी वालों को घटा दीजिए मुर्गी एक मुर्गी का दो टांग और टोटार 38 के 38 मान लेते हैं कि मुर्गी है तो 38 दूनी 70 टांग हो गया ठीक है किलियर है अब इसको क्या करेंगे इसका अंतर से भागा दे देंगे यानि 24 बटा 2 याने की 12 याने की 12 ये मेरा प्रस्द का क्या होगा जवाब होगा रुख जाईएगा आपको लग रहा होगा क्यों तो हम जानते ही हैं लेकिन जो ही आगे हम बढ़ेंगे तो बहुत तरह का कोर्शन मिलेगा जिसमें आप लड़ खरा जाईएगा अगर हमसे बाकि 3, 4, 12, 8, 15 हो जाता अब बटा का क्या हो जाता ये दोनों का अंतर होता बार बुर रहा है दो नहीं बटा इस दोनों का अंतर अब यहाँ पर ध्यान दो थी आ जाता बामन बटा 2 यानि 26 आपका प्रस्त का उत्तर होता कि टोटल मुर्गी के संख्या कितना है 26 है आप भी कर सकते थे कि जब भेर आपका निकल गया 12 अगो तो मुर्गी कितना है तो 38 में से 12 घटा लेते ये भी आ जाता माइनस पर आपको ध्यान नहीं देना है ये ध्यान रहे अगला यहाँ पर देखिए इसी कोश्चन को पैटर्ण बदलकर इस प्रकार से अभी आपके पहियों की संखिया 160 है तो आटो रिक्सा की संखिया किया है कोई बात नहीं आटो रिक्सा में सब को पता है तीन पहिया होता है अब मोटर साइकल में सब को पता है दो पहिया होता है अब कूल बाहन यहाँ पर दे रखा है कि कूल बाहन कितना है 60 है तोटल पहिया की संखिय मिला का रिक्षा और मोटर साइकली मिला कितना है एक सो साथ हमको निकालना है आटो रिक्षा का चलो भाईया हम निकाल कर देखते हैं कि आटो रिक्षा की संखिया भाईया क्या है क्या करिएगा तो टोटल पहिया रिक्षा और मोटर साइकली मिला कर रिक्षा मोटर साइकली म अंतर बोले हैं, तो तीन दुकां अंतर कितना होता है, एक होता है, तो एक सो साथ में से 120 गया, आपका उतर कितना आ जाएगा, 40, याने कि टोटल आउटो रिक्षा के संख्या कितना होगा, 40 होगा, अगर हमसे वो मोटर साइकल की बात किया होता, कि भाईया बता दो कि मोटर स मृटर साइक्ल की संख्या क्या है तब आप क्या करते की टोटल बहान में से 60 में से 40 घाटा देते ए consig specially आथवा निकालना होता तो क्या करते किलियर है वहाँ पे भेर और मुर्गी का टांग का अंतर दो था दो से भाग देते थे अब यहाँ पे देखो माइनस 20 आया लेकिन हम लिखेंगे 20 अब 20 बटा 1 का मतलब 20 ही होगा यानि 20 आपका पसंद का जवाब होगा बात आ गया समझ में या नहीं समझ में आ गया अगर मोटा साइकल पुषता तो 20 होता आटो निक्सा पुषता तो 40 होता अब इसी कोशन को दूसरे थेंग से भी आपको पुछा जा सकता है देख लिजिए इस कोशन से फुषता बारेकी से समझने का प्रयास करिएगा यहाँ पे कहता है कोशन नमर चार कि 380 आम लड़का और लड़की के बीच में बाटा गया जो संख्या में 85 है यानि यहाँ पे कुल संख्या लड़का और लड़की का कुल संख्या कितना दिया है 85 अब यहाँ पे कहता है कि परते एक लड़के को 4 आम लड़का में 4 आम दिया जा रहा है और परते एक लड़की को 5 आम अहाँ पर कहता था है कि भेर का 4 टांग, और 2 टांग, तो उस धंग से कोषिण न करके यहाँ पर घहराई कि लटा को 4 को 5 ही मिलता है, अज टोटल आम बटा कितना है, 380, तो आपको बताना है कि लटा की संखिया क्या है, बस कोई बात नहीं ये भी क्वेशन को उसी ढंक से बना लेंगे टोटल टोटल आम है कितना भाया तो तीन सो असी आम है टोटल आम है कितना तीन सो असी आम 280 आम में से लड़कों का कितना मिला ए निकालना है तो लड़की वाला को घटा दीजिए लड़की वाला को क्या करेंगे घटा देंगे लड़का का निकल जाएगा लड़की वाला कैसे घटाएंगे तो टोटल के टोटल पचास ही था एक लड़की को पांच आम मिल रहा था त अब इसको हल कर दिजिए तो कहिएगा पाच हो गया भाईया बारा में से आठ गया चार हो गया यानि पैंटालिस लड़का के गो है पैंटालिस को है इसी धंग से लड़की का पुशा गया होता बैचांस माल लिजिए कि आप से प्रसमू लड़की का किया होता तो क्या करते तोटल आम में से 38 में से किसको घटाते तो लड़का को मिला आम घटाते यानि कि ये वाला घटाते अब की बार ये वाला घटाते तो लड़की का बच जाता कैसे तो पांचो बिस के सुना वाकि दू आर चो बतीस अर दू चो तिस तीन सो चालिस अब बटा ए दोनों का अं रूप में दे कहीं कोई दिक्कत हमें होने वाला नहीं है अब यह कोशन कोशन नमर पाच को देखिए 50 लड़कों लड़कियों में 41 रुपिया बाटा जाना है कितना बाटा जाना है 41 हर लड़के को 90 पैसे और हर लड़की को 65 पैसे मिलते हैं तो बताओ कि लड़का के संख्य क्या है और यह कोशन आपको होमबर के रुप में रहा और इसी तरह से बनेगा भी आता उमीद करेंगे किसको हल करके एक समान के नहीं एक सभाई मान के नहीं रूल अलिके संसर नहीं जो तरीका मैंने बताया है उसी तरीका से आपको बनाना है और उत्तर देना है ठीक है यह और बेल आइकन का बटन भी देवा लिजिएगा ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं इसी प्रकार का सौट वीडियो के साथ अगले कलास में जब तक आप खुश रहिए मंगर रहिए ओके बाई